दोस्तों, कभी ना कभी कोई ना कोई किसी भी तरह से fraud का शिकार हो ही जाता है, चाहे वो ऑनलाइन शॉपिंग से रिलेटेड हो या फिर जॉब से रिलेटेड हो या फिर और भी बहुत से तरीके हैं जिससे कि हमारे साथ कभी ना कभी fraud हो ही जाता है और हम चाह कर भी उनके खिलाफ, उनके अगेंस्ट कंप्लेंट नहीं करते हैं, ये सोच के कि यार कौन इस झंझट में पड़े। तो इसी से रिलेटेड मुझे काफ़ी टाइम से क्वेश्चन आ रहा था कि यार जैसे हमारे कंट्री में इंडिया या और भी कंट्री में fraud करने वाले लोग हैं, तो क्या japan में भी fraud होता है क्या? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आज के इस वीडियो में जो भी बताऊंगा ये मेरा पर्सनल खुद का एक्सपीरियंस होगा कि मेरे साथ japan में कैसा fraud हुआ और किस तरह से fraud से बच सकते हैं यहाँ पे। तो वीडियो के एंड तक बने रहना, वीडियो को बिना स्किप किए देखना, क्योंकि japan से रिलेटेड कुछ ना कुछ नया सिखा के जाऊंगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिनको नहीं पता उनको बता देता हूँ, मेरा नाम अजय है, मैं रहता हूँ japan में और japan से रिलेटेड आप लोगों के लिए इंफॉर्मेशनल वीडियो बनाता रहता हूँ। तो प्लीज़ जो भी चैनल पर न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना और एक शेयर जरूर कर देना। तो गाइस बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हाजिमे शो। तो गाइस यहाँ पे japan में जो सबसे कॉमन है जिससे कि fraud करते हैं लोग, तो वो सबसे ज़्यादा है यहाँ पे ऑनलाइन मोबाइल परचेजिंग से रिलेटेड। ऐसा होता है कि यहाँ पे बहुत सारे लोग, जैसे कि कोई भी japan में जो आता है, जो स्टूडेंट आता है, वो सबसे पहले अपने लिए मोबाइल परचेज करता है। वो जो सबसे लेटेस्ट चलता होता है उसको परचेज करने की कोशिश करता है और ज़्यादातर आईफोन ही लेता है यहाँ पे बंदा। तो यहाँ पे लोग क्या करते हैं कि जिनकी शॉप है तो वो, और किसी की तो कोई शॉप ही नहीं होती, जिनका काम ही यही होता है, तो वो क्या करते हैं कि ऑनलाइन फेसबुक वगैरह में अपना ऐड वगैरह डालते हैं और पोस्ट डालते हैं कि हम इतना सस्ता मोबाइल दे रहे हैं आपको, दुकान से वो बहुत सस्ता मोबाइल बेचने की वहाँ पे पोस्ट डालते हैं। और साथ में ये भी डालेंगे कि हम आपको ये फ्री प्रोवाइड करेंगे, इसमें आपको सिम अनलॉक जो यहाँ पे मोबाइल ज़्यादातर मिलता है तो आप वो पोस्ट डालते हैं उसमें कि हम आपको ये फ्री देंगे, वो फ्री देंगे। जैसे यहाँ पे japan में ज़्यादातर लॉक सिम लॉक फ़ोन मिलता है, जैसे कि हम किसी के साथ लोन करते हैं तो कंपनी हमें सिम लॉक करके देती है ताकि हम उसी नंबर सिम को यूज कर सकें। तो वो जो पोस्ट डालते हैं ना वो लोग वहाँ पे बहुत मोटे मोटे अक्षरों में बहुत साफ लिख के होते हैं कि हम आपको अनलॉक सिम देंगे, ताकि उससे अनलॉक सिम से ये होता है कि हम कोई भी सिम वहाँ पे यूज कर सकते हैं और बहुत सस्ता देंगे। और वहाँ पे काफ़ी सारे ऑफर्स लगा के रखते हैं कि हम आपको ये फ्री देंगे, वो फ्री देंगे। तो फिर जब आप उनसे पूछते हैं ना कि हम ये मोबाइल कैसे परचेज कर सकते हैं, तो वो आपको फिर आपसे मतलब कि पूरी डिटेल जो जेन्युइन तरीके से होती है ना उसी तरह से आपको ट्रीट करते हैं कि आप अपना एड्रेस भेजिए, मोबाइल नंबर भेजिए, आप अपना नाम भेजिए, आप अपने जायरो कार्ड की फ़ोटो भेजिए। तो जेन्युइन तरीके से बात करेंगे। फिर आपको बोलेंगे कि ये सारा आपका प्रोसेस हो गया है, अब आपको आगे का स्टेप जो है, ये अकाउंट में डायरेक्ट पैसे नहीं मांगते, क्योंकि आप अकाउंट में डायरेक्ट अगर पैसे डालोगे तो आप इनके अगेंस्ट आप कंप्लेंट भी कर सकते हैं। तो ये आपसे ना और तरीके से पैसे मांगते हैं, जैसे कि आपको बोलेंगे कि आप जैसे गूगल प्ले कार्ड होता है ना, जो पॉइंट मिलते हैं जो हम अपने एंड्रॉयड मोबाइल वगैरह में डालते हैं, तो वो मांगेंगे, या आपसे ऐप स्टोर का कार्ड मांगेंगे, या ये बोलेंगे कि आप अमेज़न का जो कार्ड होता है, जो पॉइंट कार्ड होते हैं वो खरीदो, फिर आप उनका स्क्रैच करके उनका जो नंबर है वो उनको भेजो। तो ये इस तरह से fraud करते हैं ताकि वो जब आप खरीद के कहीं से आप इनको दोगे, क्योंकि वो जो कार्ड का अगर आप कार्ड से पेमेंट करते हैं उनको जैसे वो देते हैं तो वो कोई प्रूफ नहीं रह जाता, तो इसलिए आप उनके खिलाफ कंप्लेंट भी नहीं कर सकते, इसलिए वो ऐसे मांगते हैं। तो मेरे साथ भी ऐसे ही हुआ था। एक्चुअली एक ये दोस्त था यहाँ पे, इंडियन ही था, वो दोस्त ने मोबाइल खरीदा हुआ था iPhone XXR। तो एक्चुअली मुझे फ़ोन की ज़रूरत नहीं थी, बट मैं वीडियो बनाता था तो मुझे कभी कभी दो मोबाइल की ज़रूरत पड़ते थे। तो मुझे लगा कि यार एक छोटा सा आईफोन या कोई मिल जाता है तो ले लेता हूँ। तो मैंने उससे पूछा कि यार मोबाइल कैसे किया, कैसे परचेज किया। उसने सस्ता मोबाइल कहीं से लिया था, तो उसने मोबाइल लिया हुआ था इसलिए मैंने उस पर ट्रस्ट किया। तो उसने कहीं से फेसबुक से, जो भी फेसबुक में ऐड डालते हैं, तो उसने फेसबुक से कहीं से कॉन्टेक्ट लेके आया और उसकी आईडी बताई। तो मैं उससे चैटिंग वगैरह करने लगा, उसके प्रोफाइल में देखा तो काफ़ी सारे मोबाइल काफ़ी सस्ते डाल रखे थे। तो वहाँ पे मैंने देखा, तो मैंने उससे फिर बात बात किया, तो सेम प्रोसेस उसने ऐसे बताया, नाम नंबर दो, ये दो, सब कुछ कर दिया मैंने। फिर मुझे उसने बोला कि एक गूगल प्ले कार्ड कहता है उसको परचेज करके लाओ। तो पहले मेरे दिमाग में आया कि यार ये कैसे पेमेंट है, ये कैसे करनी होगी। फिर मैं 3-4 दिन उसको लटका के रखा, मतलब कि मैं इग्नोर कर रहा था कि मुझे थोड़ा सा डाउट था, मैं इग्नोर कर ही जा रहा था बार बार। लेकिन फिर बाद में पता नहीं ऐसे कैसे उसने कंटिन्यूसली मुझसे कांटेक्ट करता रहा करता रहा। अपने उसने जायरो कार्ड भेजा, सब कुछ भेजा कि यार मैं जेन्युइन बंदा हूँ, उसने वीडियो बना के भेजी। तो फिर मुझे लगा कि यार चलो देखते हैं शायद होगा। तो मैं कार्ड भी खरीद के ले गया, आ गया घर। तो जैसे मैंने उसको भेजने के लिए स्क्रैच करके उसको नंबर देने के लिए सोचा ना, तो फिर मेरे एक दिमाग में पता नहीं कहाँ से आया, मैं कहा यार एक दिन और वेट करता हूँ। तो मैंने उसको स्क्रैच करके ऐसे फोटो खींची, कुछ नंबर मैंने हाइड कर दिया। तो फिर जब भेजी, फिर वो जब मुझसे रिक्वेस्ट करने लगा, हाथ जोड़ के भीख जैसे मांगने लगा, फिर मुझे 100% भरोसा हो गया कि भैया साहब ये तो fraud है और ये तो fraud करने के लिए सोच रहा है। फिर मुझे मतलब 100% समझ गया। तो फिर मैंने वो 20,000 का खरीदा हुआ था। तो उस बोलते हैं कि पहले आप जैसे कि 50,000 का मोबाइल है तो आपको बोलेंगे कि पहले आप 15,000 हमें डिपॉजिट करो और फिर हम आपको मोबाइल जो भी खरीदोगे आप वो आपको कोरियर करेंगे, फिर उसके बाद आप ऑनलाइन पेमेंट कर देना, जैसे भी मर्जी तो पेमेंट कर देना। तो उसने मुझे 20,000 बोला, तो मैंने 20,000 का परचेज कर लिया। लेकिन बाद में फिर मैंने उसे भेजा नहीं, फिर मैंने अपने मोबाइल में ही यूज़ कर लिया, क्योंकि मुझे पता चल गया था कि ये fraud है भाई। तो एक पहला नंबर तो ऐसे होता है, ठीक है। और अब जो दूसरा तरीका है यहाँ पे, वो भी बड़ा, वो लड़कों के साथ होता है यहाँ पे ज़्यादातर। तो लड़कों के साथ क्या होता है कि जैसे यार देखो सीधी बात करते हैं, यहाँ पे सेक्स से रिलेटेड वो fraud होता है। ये ज़्यादातर लड़कों के साथ होता है। और ये क्या करते हैं, यहाँ पे लड़कियाँ ज़्यादातर इन्वॉल्व होती है इसमें। आपको फेसबुक से ढूंढेंगे, आपका मतलब कि जो आप जैसे कोई भी आता है वो ग्रुप बना लेता है छोटे मोटे, तो वहाँ से आपको ये कांटेक्ट करेंगे और एक साइड से सबको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज देंगे। फिर ये बताएंगे कि हम लोग हुकअप एजेंट हैं। japan में ना सेक्स काफ़ी ज़्यादा महंगा है, तो ये लोग आपको पागल बनाने की कोशिश करेंगे कि भाई साहब हम आपको एक ऐसी जॉब प्रोवाइड करेंगे जो कि यहाँ पे जैसे कि सिंगल मॉम्स ज़्यादा होती हैं यहाँ पे japan में, कि मैरिज करते हैं, बच्चे हो जाते हैं, फिर बाद में ये डिवोर्स हो जाता है इनका बहुत जल्दी। तो ये लोग ऐसे ही लोगों को टारगेट करते हैं कि ऐसे ही बताएंगे आपको कि हम ऐसे लोगों को यंग बंदों की ज़रूरत होती है, तो हम आपको इनके यहाँ पे भेजेंगे और आपको वन नाइट का 20,000, 30,000, 50,000 तक मिलेगा और उससे हमारा 20% आप हमारा होगा, जो भी बचेगा 60-70% वो आपका होगा। और ये भी बोलेंगे कि हम आपको पिकअप देंगे, ड्रॉप देंगे, सब कुछ देंगे। तो ये आपको पूरी डिटेल बता देंगे। तो भाई लड़के होते हैं कि हाँ यार चलो इससे अच्छी जॉब कौन सी जॉब होगी भाई, कि हमारा भी सुख हमें भी मिलेगा और पैसे भी आएंगे। तो कुछ लोग ये इसमें फंस जाते हैं। तो मेरे साथ भी ऐसे ही हुआ था। मैं स्टार्टिंग में आया था तो मैं एक्चुअली जॉब से रिलेटेड ना, मुझे यह था कि भाई मैं जापानीज लैंग्वेज पास आउट करके मुझे जॉब करनी है। तो मैं काफ़ी ज़्यादा ऑनलाइन सर्चिंग वगैरह करता था। तो ऐसे मुझे एक लड़की की फ्रेंड रिक्वेस्ट आई हुई थी, क्योंकि फेसबुक में भी एक होता है जॉब का ऑप्शन, तो वहाँ से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो वहाँ पे मुझे एक लड़की की फ्रेंड रिक्वेस्ट आई थी। तो यार सबको लड़की देख के एक्सेप्ट कर ही लेता है कि यार पता नहीं क्या होगा। तो वहाँ पे पहले उसने जॉब पोस्ट कर रखी थी कि हम ऐसे ऐसे करते हैं। तो वहाँ पे मैंने उसकी प्रोफाइल पहले जाके देखी, तो पहले बिना मैं प्रोफाइल चेक किए एक्सेप्ट करता ही नहीं किसी की। तो मैंने वहाँ पे प्रोफाइल देखी तो मुझे ऐसा ठीक ठाक लगा, तो मैंने एक्सेप्ट किया। फिर मुझे हाय हेलो का मैसेज करने लगी, फिर बात करने लगी, फिर वो मुझे बताने लगे कि आप पार्ट टाइम जॉब करना चाहते हैं। मैं कहा ऑब्वियसली मैं सर्च कर रहा हूँ तो करना चाहता हूँ। फिर उसने मुझे सारा यही जो मैंने बताया यही डिटेल बताया। तो फिर उसने नाम नंबर पूछेगी आपका कि कैसा है, मोबाइल नंबर, सब कुछ डिटेल, सब कुछ जेन्युइन तरीके से जो होता है वैसे मांगेगी। फिर ये लोग क्या करते हैं, तो जब आप पूरी इनको डिटेल शेयर कर देते हैं ना, तो ये आपके साथ फिर कैसे fraud करते हैं, ये करते हैं आपके नाम कोई अमेज़न का है या और भी कंपनी का है, क्रेडिट कार्ड बनवा लेते हैं। क्योंकि ये कैसे करते हैं पता नहीं, एक्चुअली यहाँ पे तो ऐसा होना नहीं चाहिए, बट फिर भी ये कर लेते हैं। तो मेरे साथ भी ऐसे हुआ था, इसने सारी डिटेल मांगी तो मैंने इनको सीधे बोल दिया कि भाई मैं ऐसी तो डिटेल अपनी शेयर करूंगा नहीं, पर मुझे बताओ कि हम पेमेंट कैसे दोगे, हमें पेमेंट कैसे मिलेगी। तो इसने फिर मुझे सीधा बोला कि हम आपका अमेज़न का एक क्रेडिट कार्ड बना के देंगे, हम उसमें आपके पैसे डालेंगे। तो मैं फिर <laughs> भाई साहब मैंने तो बैंक में जॉब किया हुआ था, तो मुझे तो पता था क्रेडिट कार्ड होता क्या है। तो फिर क्रेडिट मुझे जब पता लगा कि भाई साहब ये तो क्रेडिट कार्ड हमें एक एज अ लोन मिलता है और हम उसमें पैसे कैसे डालेंगे, जब हम यूज करेंगे तभी ना पैसा डालेंगे। तो जब मुझे समझ में आ गया कि भाई ये तो fraud है, फिर मैंने उसे ना वीडियो कॉल लगाई, उसने वीडियो कॉल रिसीव नहीं किया, फिर एक बार रिसीव किया लड़की तो किसी अपने हस्बैंड को दे दिया। तो ये पहले आपसे बात करेंगे, फिर आपके कांटेक्ट में दूसरे में किसी लड़के के डाल देंगे ताकि आपको मतलब कि थोड़ा सा बिलीव हो। और ये ना जितने भी fraud करने वाले लोग होते हैं सबको बहुत अच्छी इंग्लिश बोल लेते हैं और ये foreigner होते हैं सारे के सारे, ऊपर जापानीज होते होंगे I don't know, but ये जो आपसे ये जो फर्स्ट स्टेप होता है ना आपसे कन्वर्सेशन का, आपको चूतिया बनाने का, पागल बनाने का, ये सब foreigner करते हैं और इंग्लिश में बात करते हैं तो हम उसमें फंस जाते हैं क्योंकि उस टाइम तो हमें लैंग्वेज आती आती नहीं होती है। तो ये सब foreigner होते हैं। ये भी बहुत गंदा तरीका है यहाँ पे fraud करने का। तो प्लीज जो भी आता है यार japan में ना, इस चीज का ध्यान दे कि अगर आपको भाई कोई मोबाइल वगैरह खरीदना है तो आप ऑनलाइन मार्केट होती है यहाँ पे, ऑनलाइन सुपर होता है हर जगह, वहाँ पे जाके परचेज, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऑफर्स होती है जो आपको फ्री में भी मोबाइल मिल जाता है, सस्ते में भी मिल जाता है। और ये जो हुकअप एजेंट वगैरह है तो इनके चक्कर में तो मत ही पड़ना भाई, ये टोटली 100% fraud ही होता है, ठीक है। अब जो एक तीसरा तरीका यहाँ पे बताता हूँ कि तीसरा तरीका यहाँ पे एक ऑनलाइन बिजनेस से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा होता है। और यहाँ पे MLM type के जो बिजनेस होते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा fraud होता है। देखो MLM business गंदा नहीं है, बहुत अच्छा है, लोग करते हैं, लेकिन जो fraud करने वाले हैं तो उनको तो fraud ही करना होता है। तो यहाँ पे ये क्या करते हैं कि आपको बस आपको जो कांटेक्ट करने का तरीका होता है ना वो सोशल मीडिया से ही करते हैं ये सारे। तो वहाँ से कांटेक्ट करेंगे आपको और आपको बताएंगे कि हम देखो ऐसा बिजनेस करते हैं, क्या आप हमारे बिजनेस के साथ ऐड होना चाहते हैं, हम आपको इतना पैसा देंगे और इतना पैसा आप कमा सकते हो, आपका एक मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करा देंगे। इसमें तो काफ़ी लोग भी इन्वॉल्व हो गए थे, काफ़ी लोगों के पैसे भी गए। वो क्या करेंगे कि आपको बोलेंगे कि आप अपने अकाउंट में इतना पैसा डलाइए, आपके एप्लीकेशन में इतना शो होगा और इसका तो डबल हो जाएगा तुरंत पैसा, 1-2 दिन के अंदर, 4 दिन के अंदर डबल हो जाएगा। तो वो आपको एक दिखाने के लिए ना वहाँ पे डबल हो भी जाता है, 1-2 दिन 4 दिन के अंदर डबल हो भी जाता है, बट आप उसको विड्रॉ जब करने जाओ ना, विड्रॉ नहीं होते वो पैसे। और जब ज़्यादा पैसा, फिर आप ये होगा कि यार मैंने 10,000 डाला, मेरा 20,000 हो गया, तो आप 20,000 डालोगे, फिर देखोगे कि यार 40,000 हो गया, तो वो बोल देंगे कि आप मतलब कि एक लिमिट है 5 लाख के ऊपर होगा तभी आप 10 लाख के ऊपर होगा तभी आप निकाल सकते हैं। तो आप ऐसे ऐसे धीरे धीरे करके डालोगे, जहाँ पे आप लाख 2 लाख डालोगे और फिर बाद में ये होगा कि यार मेरे पास तो पैसा नहीं इतना, कैसे डालूं, तो वो भाई पूरी कंपनी का कंपनी एप्लीकेशन जो भी होती वो भी आउट ऑफ सर्विस हो जाती, काम नहीं करती। और जो ऊपर के लोग होते वो भी कांटेक्ट करना बंद कर देते हैं आपसे, जिन्होंने पहले कांटेक्ट किया था। तो फिर जब होता है कि यार हमारे पास इतना पैसा तो है नहीं, तो ऐसा करते हैं हम जितना भी पैसा कमा रखा है उसको हम निकाल लेते हैं। तो जब आप निकालने की बात करते हो ना, तो जब आप उनसे कॉन्टेक्ट करते हो तो वो आपको बोलेंगे कि इतना आपका अमाउंट बनी है, अब आपको इतने पैसे का आपको टैक्स भरना पड़ेगा, 10% 20% जो भी यहाँ पे बताएंगे वो आपको टैक्स भरना पड़ेगा। तो आपको टैक्स के लिए बोलेंगे कि आप, तो बोलेंगे आपको कि आपको वहाँ पे बैंक में जाके जितनी भी अमाउंट है आपकी वो आप बैंक में जाके आप डिपॉजिट करिए, तो उसका टैक्स भरिए। तो वो फिर जितना भी आप डाले तो वो आपकी अमाउंट गई, वो फिर आप जितनी भी अमाउंट जमा किए इनको वो समझ लो कि गई अमाउंट।
तो यार यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा भाई fraud होते हैं, ऐसे होते हैं। और ये जो MLM type का बिजनेस बताया, इसमें तो काफ़ी लोग फंस भी चुके हैं, सभी में फंस चुके हैं। और मोबाइल में भी काफ़ी ज़्यादा कॉमन है, वो यहाँ पे होता ही होता है। और ये MLM type का बिजनेस भी होता है, तो इससे यार दूर रहें प्लीज़। जो भी यहाँ पे आता है japan में, तो इन सब चीज़ों के चक्कर में ना पड़े, पढ़ाई लिखाई करें यार, अच्छा पढ़ोगे लिखोगे अच्छी जॉब मिलेगी। तो मतलब कि शॉर्टकट अपनाने के चक्कर पे मत रहना। तो यार बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था, काफ़ी टाइम से वीडियो मुझे बनानी थी बट बना नहीं पा रहा था। तो यार प्लीज़ जो भी यहाँ पे japan में आता है भाई, इन सब चीज़ों को ध्यान देना, तो इसलिए यार इनसे दूर रहना। और इसका काफ़ी लोग यहाँ पे शिकार भी हो गए, किसी ने 10-10 लाख फंसा दिए इसमें, किसी में 2-2 4-4 लाख फंसा दिया। तो फिर बाद में ये पता ही नहीं चलेगा कि है कहाँ से, तो आप इनसे कॉन्टेक्टलेस हो जाओगे और इनको पता ही नहीं चल पाएगा। और यहाँ के रूल रेगुलेशन आपको कुछ पता नहीं होता, तो आप यहाँ पे कोई कंप्लेंट वगैरह कर ही नहीं सकते, लैंग्वेज आती नहीं होती है। तो यही होता है कि छोड़, जो हो गया सो हो गया, अब आगे नहीं करेंगे। तो आगे ना करने से पहले आप पहले ही सावधानी बरतें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। गाइज ये 2-3 तरीके थे जिससे कि मुझे पर्सनल खुद का एक्सपीरियंस था, बाकी और भी बहुत से तरीके जिन तरीके से आपके साथ यहाँ पे fraud हो सकता है, तो प्लीज़ इन सब चक्कर में मत पड़ना। तो चलिए गाइज इस वीडियो में यहीं तक, और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर जो है तो सब्सक्राइब कर लेना। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, sayonara, take care.